डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम exercise 1.3 का फोर्थ क्वेश्चन करेंगे। फोर्थ क्वेश्चन की स्टेटमेंट जो आप स्क्रीन पे आप देख रहे हो, express 0.9 bar in the form of P by Q। जैसे हमने थर्ड क्वेश्चन किया है वैसे ये क्वेश्चन करना है और लास्ट में हमें बताना है are you surprised by your answer. तो ये हम बाद में देखेंगे, पहले हम इसको एक्सप्रेस करते हैं P बाई क्यू फॉर्म में और यहाँ P और Q इंटीजर्स हैं and Q not equal to zero. तो सबसे पहले जो स्टेटमेंट हमें गिवन है उसको हम लेट करते हैं, let x equal to 0.99 ये अप टू सो ऑन, ये हमें गिवन है और इसको हम रीराइट क्या कर सकते हैं, x equal to 0.9 बार। तो ये हमारी है फर्स्ट इक्वेशन। अब फर्स्ट को हमें ये जो डेसिमल के बाद रिपीटेड नंबर है वो है वन, एक ही नंबर हमारा रिपीट है तो हम इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टेन से। मल्टीप्लाई इक्वेशन वन बाय टेन। अब जब लेफ्ट साइड में हम इसको टेन से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा टेन एक्स, और राइट साइड में करते हैं तो क्या आएगा नाइन पॉइंट ये nine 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 up to so on. और इसको हम क्या रीराइट कर सकते हैं, ten x equal to nine point nine bar. ये है हमारी सेकंड इक्वेशन। अब जैसा मैंने आपको थर्ड क्वेश्चन में समझाया है वैसे ही हम इसमें स्टेप बाय स्टेप चलेंगे कि हमें जो सब्ट्रैक्शन करनी है वो क्या देख के करनी है कि क्या हमारा जो रिपीटेड नंबर है क्या वो इजीली कैंसिल आउट होते हैं। अब सेकंड में ये लिखा है 9.9 बार और फर्स्ट में है 0.9 बार। जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा सब्ट्रैक्ट 0 और यहां क्या आएगा 9। तो अब हम क्या करना है, subtract equation one from equation two. तो सेकंड इक्वेशन से हमें इसको कराना है सब्ट्रैक्ट। तो सेकंड इक्वेशन के लेफ्ट साइड में लिखा है टेन एक्स और फर्स्ट इक्वेशन के लेफ्ट साइड में है एक्स। ऐसे ही 9.9 बार माइनस 0.9 बार। तो अब जो ये आंसर आएगा यहां nine x equal to nine, therefore x equal to nine by nine equal to one. तो x की वैल्यू जो हमारी आई है वो क्या आई है वन। और हम स्टार्टिंग में क्या लेके चले थे 0.9 बार, यही हमसे पूछा गया था are you surprise by your answer. तो सरप्राइज क्यों होंगे हम, अब हमने लिया था 0.9 बार और आंसर आया है वन। तो इसका रीजन क्या है कि जो 0.9 बार है जब इसको नंबर लाइन पे हम रिप्रेजेंट करेंगे तो ये बहुत क्लोज जाएगा किसके, वन के। तो इसमें वेरी स्मॉल गैप होता है 0.9 बार में और वन में, तो इसलिए जो 0.9 बार है उसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, वन की फॉर्म में। तो ये इसका रीजन है और ये इसका आंसर है x इक्वल टू वन। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नाइन्थ क्लास के मैथ के कंप्लीट सॉल्यूशन के लिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।